Good morning students, आज हम आपका GK का first class का lesson number 12, weather जो है वो करेंगे, look at the picture of different weather, condition and write suitable word for each from the help box, आपने picture को देखना है और उसको देखके जो help box दिया गया है उसमें से पहचानना है कि पिच्चर किस चीज की है, तो first picture देखे मौसम साप है, धूप निकली विये तो वो क्या है, sunny है, उस दिन द सनी है, S-U-N-N-Y, sunny, next picture second, हवा बहुत तेज चल रहे है, जिसके कारण से पेड़ जो है वो गिर रहा है, तो कैसा मौसम है, windy, W-I-N-D-Y, windy, next देखिए, जो बारिश हो रही है, लोग अम्रेला लेके जा रहे हैं, तो इसका मतलब कैसा day है, rainy, rainy, next, fourth, बरफ है चारों तरफ, तो कैसा day है, snowy, S-N-O-W-I, snowy, next, fifth में आप देखिए, fog है, दुन देना चारों तरफ, तो कैसा day है, foggy day है, F-O-G-G-Y, foggy, next, picture में जो व्यक्ति है, उसने sweaters पहने हुए, और बरफ दिखाएगे तो इसका मतलब ठंड है, तो C-O-L-D, cold, next, बादल दिखाए में, clouds है न, का काले काले, तो कैसा day है, cloudy, C-L-O-U-D-Y, cloudy, eight picture में क्या है, बिजली कड़करी है, तुफान दिखाया हुए, पानी की लहरे टकरा रही है, तो कैसा है, stormy है, S-T-R-O-M-Y, stormy, next, अब देखिए, let's focus, weather is the condition of the air surrounding us, weather, किस पे depend करता है, जो हमारे आसपास, जो air है, उसकी according होता ह weather, अगर हवा में गर्मी है, तो कैसा होगा, गर्मी वला दिन होगा, गरम होगा दिन, ठीक है, और अगर हवा में धंड़क होगी, तो धंड़ा होगा, the four main seasons in India are summer, winter, rainy and spring, हमारे चार main seasons कौन से हैं, गर्मी, सर्दी, बारिश और spring, ठीक है, आज के लिए बस इतना ही, अगली क करेंगे, थैंक यू